My dear students, सभी लोग जुड़ गए होंगे, ऐसी मैं आशा करता हूँ, और सभी का बहुत बेसबरी से इंतजार था, कि सर कब मेंस का बैच लेकर आओगे SSC का, और कब हमें top quality content देखने को मिलेगा, मेरा उद्देश्य आपको top quality content पढ़ाना है, मेरे basic, जो आपके कोई basic आपका week है, तो वो सारे basic courses भी आपको मैं provide करवाऊंगा, वहाँ पर ही अनकैडमी पर ही, सारे अगर basic week है, तो सारा basic course जिसमें arithmetic का अलग से होगा, और advanced math का अलग से होगा, वो अपने को वहाँ पे मिल जाएंगे, provide हो जाएंगे अपने आप, अनकैडमी पर बहुत अच्छे तरीके से य provide हो जाएंगे, मेरा target 200 batch आ रहा है, इसी चीज को ध्यान में रखते हुए, आप सभी विध्यारतियों से यही बिंती है, जो भी SSC mains का batch join करना चाहते हैं, तो वो आज ही join कर लें, क्योंकि ये course 27 months से start हो जाएगा, इतने आप क्या करेंगे, इर्द गिर्द की चीजे समझ पा जाएंगे, और इस batch का main मकसद यही है, कि आपको, इस batch का main मकसद यही है, कि आपको exam based content provide किया जाए, exam based content provide किया जाए, और इतना ही मैं कहूंगा, कि 40% जो question होंगे, यानि कि अगर 100 question का, अगर मैं आपको एक set करवाता हूं, 5-3-4 दिन में, तो 100 question के set में, 40% जो question होंगे, वो आपके क्या होंगे, वो आपके PYQs होंगे, बिल्कुल लिया जाएगा, इनको इनको इग्रॉर नहीं किया जाएगा, और 60% जो content होगा, वो आपका new content होगा, जो कि question आते हैं, ज्यादा tough paper नहीं आ रहा है, जैसा कि आप पिछली बार भी आपने देखा, ठीक है, तो आप इ SSE में मिलेगा, exam based content का batch आ रहा है मेरा, आपके जितने भी course, सभी course, जो भी अनकैडमी पर चल रहे हैं, SSE category में सभी course मिलने वाले हैं, फाइदा सुन लीजिए, सबसे बड़ा फाइदा क्या है, फाइदा ये है कि आपकी English के जित्ते भी course चल रहे हैं, वो भी आपको इसी मे मिलेगा, math का जित्ते भी course चल रहे हैं, वो भी आपको इसी में मिल जाएगा, यानि कि एक ही fees में, ऐसा नहीं है कि आपको अलग से कोई fees देनी पड़ेगी, एक ही fees में आपको ये पूरा course मिलने वाला है, और आने वाले समय में मैं CGL का नया batch लेकर आ रहा हूँ, प्री का, six month का batch ला रहा हूँ, उसमें भी आपको help मिलेगी, तो इसलिए मैं कहा रहा हूँ कि एक बार ले लोगे तो बार बार पैसा देने की जरुवत नहीं है, आप एक बार में बारे महीने का ले लो, है ना, तो साहिल 10 code लगाना है आपको, कैसे लेना है मैं बता देता हूँ, unacad economy learning app को Google Play Store से आपको download करना है, इसके बाद उसको install करना है, install करने के बाद में क्या होगा, SSC exam आपका goal है, choose your goal, login login कर ले न, अपनी ID से जो भी ID आपकी है, login कर ले न, SSC आपका goal है, उसको आपने select कर लिया, select करने के बाद में क्या होगा, SSC exam पे गए, फिर get subscription पर जाना है, get subscription पर जाने के बाद में, आपसे पूछा जाएगा, वही कितने महीने का लेना है, आप 12 महीने का चुनोगे, सर बारे महीने का य governments की क्या रहे हो आप, आपका क्या ऐसमें, मेरा हाँ इसके फाइदा नहीं है, आपका फाइदा है, 12 महीने की फीस में है, आप CGL, CPO, CHSL, GE, GD, M 20S यानि कि SSC की जितने भी exam होते हैं ना सभी की तयारी कर सकते हो ये ध्यान लखना सभी की preparation कर सकते हो साथ के साथ test series भी आपको मिलेगी साथ के साथ सभी educators भी आपको मिलेगे और सभी subject की class मिलेगी तो ये एक subscription model है आप उसको course के तरीके से ना लो कि एक course के लिए आप से बोल गलग courses मिलेंगे सिर्फ एक ही फीस में और English का भी मिल जाएगा मैस का भी मिल जाएगा जो मेरा अभी प्री टू में स्कोर्स आने वाला है मेरा एक लंबा 6 महीने का वो भी आपको इसी में मिल जाएगा ठीक है SSC में मिलेगा ध्यान रखना तो आप 12 महीने का जॉइन करो सा पाहिल टेन आप कोड को जब अपलाई करोगे अपलाई करने के बाद में आपको क्या होगा 10% का डिसकाउंट मिलेगा अपलाइड होते ही यानि कि जो 6000 रुपे की जो फीस थी ना वो घटकर 500 रुपे की हो जाएगी अब आप देख लो बारे महीने के लिए सभी सब्जेक् चीज़ है आपके लिए तो आप debit card credit card इन से payment कर सकते है net banking के थुरू और आप हमसे जुड सकते हैं तो the sahil 10 आपको बिना किसी gap के लगाना है मैं फिर से बता रहा हूँ आपको बिना किसी gap के लगाना है यह मेरा telegram channel है आप मुझे आप follow कर सकते हैं तो मैं चलता हूँ बाबाई टेक केर जुरंत जॉइन करिए और उम्मीद करूँगा कि आप बहतर रिजल्ट मुझे देंगे बाबाई लव्यू ओल जी बिल्कुल English descriptive भी मिलेगा सब कुछ मिलेगा है ना English descriptive भी मिल जाएगा